Hello Students, कैसे हैं आप? आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with NIDHI में। और मैं NIDHI आज आपको करवाने वाली हूँ मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखित कहानी Do bailon ki katha का MCQs, जो कि class 9 के Chapter 1 से लिया गया है और बुक का नाम है क्षितिज। ओके, तो आइए करते हैं Do bailon ki katha। और इसके लेखक हैं मुंशी प्रेमचंद, इनके बारे में भी हम थोड़ा जानकारी लेंगे। तो लेट्स स्टार्ट। ओके, तो मुंशी प्रेमचंद जी जो थे वो उपन्यास सम्राट कहे जाते थे। बहुत सारी उनकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं जो कि अभी तक हम लोग पढ़ते आ रहे हैं। उनका जन्म 31 जुलाई 1880 में हुआ था। जन्म स्थान था लमही, उत्तर प्रदेश। उनकी मृत्यु 8 अक्टूबर 1936 में हो गई थी। उनका मूल नाम धनपत राय श्रीवास्तव था। उर्दू साहित्य की दुनिया में उन्हें नवाब राय के नाम से जाना जाता था, लेकिन उनका प्रसिद्ध नाम था प्रेमचंद। पिता अजायब राय थे और उनकी माता का नाम था आनंदी देवी। पत्नी उनकी शिवरानी देवी थी, जो कि उनकी दूसरी पत्नी थी। उनके संतान श्रीपत राय, अमृत राय और कमला देवी थी। तो ये था हमारे मुंशी प्रेमचंद, जो कि लेखक हैं Do bailon ki katha के, उनके बारे में कुछ जानकारियाँ। तो अब करते हैं स्टार्ट MCQs। ओके, सवाल शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को टच कर लीजिए और हाँ, अगर पसंद आए, आपके काम आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। तो पहला आज का क्वेश्चन है हमारा, Do bailon ki katha नामक पाठ में जानवरों में सबसे अधिक बुद्धिहीन किसे माना गया है? ऑप्शंस हैं गाय, बैल, लोमड़ी, गधा। तो इसका सही आंसर होगा गधा। गधा ही होता है ना जिसे हम सबसे ज्यादा बुद्धिहीन मानते हैं। और अगला सवाल है, इस पाठ के आधार पर दो बैल हैं, इनके नाम बताइए, इनके नाम क्या-क्या हैं। पहला ऑप्शन है सोना और चांदी, हीरा और मोती, चुन्नू मुन्नू, इनमें से कोई नहीं। तो इस पाठ में दो बैल हैं और दोनों बैलों के नाम है हीरा और मोती। अगला सवाल है, इस कहानी के लेखक हैं, अर्थात यहाँ लेखक का नाम पूछा जा रहा है। ऑप्शंस हैं प्रेमचंद, जाबिर हुसैन, राजेश जोशी, ओम प्रकाश। तो Do bailon ki katha के कहानीकार, रचनाकार हैं प्रेमचंद। तो इसका राइट आंसर होगा प्रेमचंद। हमारा चौथा सवाल है, Do bailon ki katha हमें सीख दे रही है किस चीज़ की? ऑप्शंस हैं शत्रु को शत्रु समझना उचित है, मालिक की सेवा करते रहना, आज़ादी के लिए स्वयं लड़ना, दूसरों के अत्याचार सहते रहना। तो इसका राइट आंसर होगा आज़ादी के लिए स्वयं लड़ना, ऑप्शन नंबर 3।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है, पाठ के आधार पर गधे के गुण हैं। मेहनत, अध्ययन, सीधापन, पागलपन। तो इसका राइट आंसर होगा सीधापन। क्योंकि गधा जो होता है ना, बहुत सीधा साधा होता है और मेहनत भी करता है, लेकिन अध्ययन या फिर पागलपन उसमें नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर होगा सीधापन। अगला सवाल है, लेकिन किसी औरत पर सींग चलाना मना है, यह कथन है मोती का, गया का, हीरा का या फिर झूरी का। तो इसका सही आंसर होगा हीरा का। इस कहानी में जो दो बैल हैं, हीरा और मोती, वो दोनों ही कहीं फंस जाते हैं। और जो एक लड़की है इस कहानी में, जो उसे प्यार से रोटी खिलाती है और उसकी माँ सौतेली है, उसे बहुत प्रताड़ित करती है, परेशान करती है। तो दोनों बैलों के मन में आता है कि यार मेरी कहानी भी इस बच्ची की तरह है, तो उसे गुस्सा आता है। ऐसा लगता है उसे कि इस औरत को सींग से मार के कहीं फेंक देते हैं, उड़ा देते हैं। लेकिन उसे हीरा समझाता है कि नहीं, ऐसा करना गलत होगा। अगला सवाल है, पाठ में उपस्थित बछिया का ताऊ मुहावरे का अर्थ है कोल्हू का बैल, बुद्धिहीन व्यक्ति, बैल का भाई या उपरोक्त सभी। तो पाठ में उपस्थित बच्चा का ताऊ मुहावरे का अर्थ है बुद्धिहीन व्यक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ में हीरा और मोती का मालिक है गया, झूरी, चौधरी या फिर कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा झूरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरा और मोती ने गया को पूरे रास्ते परेशान किया क्योंकि उन्हें लगा उनके मालिक झूरी ने उन्हें गया को बेच दिया है। हीरा और मोती को गया अच्छा इंसान नहीं लगा था। हीरा और मोती को वह रास्ता मालूम नहीं था या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा आंसर नंबर वन, उन्हें लगा कि उनके मालिक झूरी ने उन्हें गया को बेच दिया है। अगला सवाल है, गया झूरी का क्या लगता था? भाई, मामा, दोस्त या फिर साला? तो राइट आंसर होगा साला। गया जो था वो झूरी का साला लगता था। अगला सवाल है, झूरी के ना चाहते हुए भी हीरा और मोती को बेचना पड़ा क्योंकि ऑप्शंस हैं, झूरी की पत्नी उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं करती थी और उन्हें पेट भर खाना भी नहीं देती थी। दूसरा है, झूरी उन्हें पेट भर खाना नहीं दे पा रहा था। तीसरा है, हीरा मोती बहुत मारने वाले पालतू पशु थे। चौथा है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा झूरी की पत्नी उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं करती थी और उन्हें पेट भर खाना भी नहीं देती थी। यही वजह था कि झूरी ने अपने दोनों हीरा और मोती को गया के हाथों में सौंपा था।
अगला सवाल है, इस पाठ के लेखक प्रेमचंद की मृत्यु कब हुई? 1936 में, अठारह सौ छप्पन में, उन्नीस में या फिर अठारह सौ पंचानवे में? तो इसका सही आंसर होगा 1936 में। जैसा कि मैंने पाठ के, इसके वीडियो के आरंभ में बताया था कि गया जो प्रेमचंद थे उनका, उनकी मृत्यु जो हो 1936 में हो गई थी। अगला सवाल है, हीरा मोती गया के घर से पहली बार क्यों भागे? उन्हें ऑप्शंस हैं, उन्हें गया और उनका घर अच्छा नहीं लगा, गया गरीब था, हीरा हीरा मोती को वहाँ सब कुछ पराया सा लगा और वह जगह नहीं, उनकी नहीं थी। चौथा ऑप्शन है, हीरा मोती गया के डर से वहाँ से भाग गए। आंसर होंगे आंसर नंबर थ्री, हीरा मोती को वहाँ सब कुछ पराया सा लगा और वह जगह उनकी नहीं थी, इस वजह से वो क्या किए, उनके वहाँ से भाग गए। अगला सवाल है, यह हमारी जाति का धर्म नहीं है, यह कथन किसने और किससे कहे? झूरी ने अपनी पत्नी से, हीरा ने मोती से, गया नहीं, गया ने हीरा मोती से, किसी ने किसी से नहीं। इसका सही आंसर होगा हीरा ने मोती से कहे थे। ये ये वाले शब्द कहे थे, ये लाइन कहा था कि यह हमारी जाति का धर्म नहीं है। अगला सवाल है, हीरा मोती को गया के घर में कब अनुभव हुआ कि यहाँ भी उनकी देखरेख करने वाला कोई तो है? ऑप्शंस हैं, जब रात के समय एक छोटी लड़की उन दोनों के मुंह में एक एक रोटी डालकर चली गई। दूसरा ऑप्शन है, जब गया ने दोनों को रूखा सूखा खाने को दिया। तीसरा ऑप्शन है, जब दोनों से काम करवाया गया। चौथा ऑप्शन है, जब उन्हें कांजी हाउस में बंद कर दिया गया। तो इसका सही आंसर होगा, जब रात के समय एक छोटी लड़की उन दोनों के मुंह में एक एक रोटी डालकर चली गई। अगला सवाल है, दोनों बैलों को भूखा रखा गया था कितने दिनों तक? सेवन दिनों तक, फोर्टीन दिनों तक, दो दिनों तक या पाँच दिनों तक? तो इसका सही आंसर होगा सात दिनों तक। जब वो कांजी हाउस में गए थे तो वहाँ उन्हें सात दिनों तक भूखा प्यासा रखा गया था, जो कि कांजी जो कांजी हाउस जो होता है ना, वो जानवरों का, पशुओं का एक तरह से जेल होता है। अगला सवाल है, हीरा मोती और बाकी पशुओं को कहाँ बांधा जाता था? गौशाला में, जंगल में, कांजी हाउस में या फिर पाठशाला में? तो हीरा और मोती को बाकी पशुओं को, हीरा मोती और बाकी पशुओं को कांजी हाउस में बांधा जाता था, जो कि कांजी हाउस जो था वो पशुओं का जेल था और जितने भी आवारा पशु इधर उधर भटकते हुए दिखाई पड़ते थे उन्हें वहाँ पकड़ के बंद कर दिया जाता था, जहाँ कि उन्हें अच्छे से खाना पीना भी नहीं दिया जाता था और वो बिल्कुल मूर्छित पड़े रहते थे, बेजान से मतलब पड़े रहते थे।
अगला सवाल है, हीरा मोती की मदद उनके गले में बंधी रस्सी खोलकर की। झूड़ी ने, स्वयं हीरा मोती ने, चौधरी ने या उस छोटी सी लड़की ने? तो इसका सही आंसर होगा उस छोटी सी लड़की ने। छोटी सी लड़की ने क्या किया था? उनके जो गले में रस्सी बंधी हुई थी उन्हें खोल दी थी। अगला सवाल है, किस बात के अनुसार हीरा मोती कायर कहलाते? यदि वे सांड से डर कर नहीं भागते, जब वे दोनों किसी के भी खेत में जाकर मटर खा लेते, भूखे रहकर रहकर या फिर यदि वो सांड से डरकर भाग जाते। इसका सही आंसर होगा यदि वे सांड से डरकर भाग जाते तो कायर कहलाते। अगले सवाल पे आते हैं, हीरा मोती ने इस कहानी में कितनी बार भागने की कोशिश की है? ऑप्शंस हैं दो बार, चार बार, सात बार या फिर एक बार। तो इसका सही आंसर होगा चार बार। चार बार ऐसा हुआ था कि हीरा और मोती ने इस कहानी में बार भागने की कोशिश की थी। अगला सवाल है, हीरा मोती किस भाषा में एक दूसरे से बात करते थे? हिंदी भाषा में, देवनागरी भाषा में, फ्रांस में या फिर मूक भाषा में? क्योंकि हीरा और मोती तो जानवर थे, बैल थे, उन्हें बोलना तो आता नहीं था, तो हिंदी बोलने का, देवनागरी बोलने का या फ्रांस भाषा में बोलने का तो सवाल नहीं उठता है, तो वो मूक भाषा में बातें करते थे। मूक मतलब होता है कुछ नहीं बोलना, चुप रहना, इशारों में बात करना। गधे, अगला सवाल है, गधे के किन गुणों ने उसे ऋषि मुनियों की पद्धति दे दी है? सीधापन ने, सहन शक्ति ने, त्याग ने या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर होगा सहन शक्ति ने। सहन शक्ति गुण होता है गधों के अंदर, और वो कितने भी उसे परेशान हुआ किया जाए, कितने भी उसे सामान ढोया जाए, वो उप भी नहीं करता, वो सहते रहता है चुपचाप से। अगला सवाल है, पशुओं में ऐसा कौन सा गुण होता है जो मनुष्य में उनकी अपेक्षा कम है? मन के भावों को समझ लेना, दूसरों से काम लेना, अच्छे बुरे में भेद करना या अपना मतलब निकालना। तो इसका सही आंसर होगा मन के भावों को समझ लेना। पशु जो होता है ना, वो मन के भाव को समझ लेता है, दूसरों से काम तो वो ले नहीं सकता, अच्छे बुरे का भेद वो नहीं करता और अपना मतलब नहीं निकालता। पशु तो बिल्कुल होता है निर्दोष प्राणी की तरह, और वह मन के भाव को लेकिन समझ जाता है। आप अगर उससे प्यार से बात करते हैं तो वो समझ जाता है, अगर आप गुस्से से उसे डांटते हैं, उसे डंडे से मारते हैं तो भी वो समझ जाता है। अगला सवाल है, कांजी हौस से हीरा और मोती को किसको बेचा गया? सड़ियल को, सीढ़ियल को, अड़ियल को, दड़ियल को या फिर चौधरी को? इसका सही आंसर होगा दड़ियल को, दड़ियल। अगला सवाल है, जाकर थाने में रिपोर्ट कर दूंगा, यह कथन किसने कहे? झूरे ने, दड़ियल ने, चौधरी ने या फिर गया ने? इसका सही आंसर होगा दड़ियल ने।
अगला सवाल है, लावारिस पशुओं को रखने की जगह को क्या कहते हैं? कांजी हाउस, काशी हाउस, हौस कांजी या कांजी हाउस? तो इसका सही आंसर होगा कांजी हाउस। ओके, अगला सवाल है, गधा एक आध बार कुलेल कर लेता है, बैसाख महीने में, चैत महीने में, सावन महीने में या अन्य कोई? तो इसका सही आंसर होगा बैसाख महीने में। ओके, अगला सवाल है, गांव के इतिहास में कौन सी घटना अभूतपूर्व रही? बैलों का नाचना, बैलों का अपने आप घर आ जाना, बैलों का रोना या फिर कोई अन्य। तो इसमें हो, इसका सही आंसर होगा बैलों का अपने आप घर आ जाना। ये जो गांव का इतिहास था उसमें एक अभूतपूर्व घटना रही थी, क्योंकि बैल जब चला जाता था वापस नहीं आ पाता था और यहाँ बैल अपने आप घर वापस आ गया। अगला सवाल है, सवाल नंबर थर्टी, किसके कारण हीरा मोती ने नाद की और देखा तक नहीं? डर के कारण, अपमान के कारण, बीमारी के कारण या फिर गुस्से के कारण। तो हीरा और मोती जो कि मन के भाव को समझ लेते थे, प्यार भी समझते थे और गुस्सा भी समझते थे, तो अपमान भी समझते थे, तो इसका आंसर होगा अपमान के कारण। उनका अपमान हुआ था और उन्हें ये पसंद नहीं आई थी, इसलिए वो जो है ना अपमान के कारण उन्होंने नाद की तरफ देखा भी नहीं, खाया भी नहीं। अगला सवाल है, सांड क्या करता हुआ हीरा मोती की ओर आ रहा था? डकारता हुआ, घूमता हुआ, डोंकता हुआ या फिर घूरता हुआ। तो इसका सही आंसर होगा डोंगता हुआ। अगला सवाल है, कांजी हाउस में हाजिरी लेने कौन आया था? गया, दड़ियल, झूरी या फिर चौकीदार। तो इसका सही आंसर होगा चौकीदार। चौकीदार जो था ना वो हर दिन एक बार कांजी हाउस में आता था और क्या करता था, हाजिरी लेता था ताकि उन्हें पता चल जाए कि कोई जानवर जो है यहाँ से भाग तो नहीं गया है। अगला सवाल है, झूरी के दोनों बैल उसके प्रति किस भाव से रहते थे? प्रेम भाव से, गुस्से भाव से, दया भाव से, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट राइट आंसर होगा प्रेम भाव से। झूरी के दोनों बैल जो थे झूरी के प्रति बड़े ही प्रेम भाव से रहते थे। अगला सवाल है, गया के घर की एक छोटी लड़की दोनों बैलों को रोज रात को कितनी रोटी दे के जाती थी? ऑप्शन है एक रोटी, दो रोटी, छह रोटी या फिर चार रोटी। तो इसका सही आंसर होगा दो रोटी। छोटी लड़की क्या करती थी कि दो रोटी लेके आती थी और दोनों ही बैल को एक एक रोटी खिला के चली जाती थी। अगले सवाल पे आते हैं, पहली बार गया के घर से भागकर दोनों बैल कहाँ गए? झूरी के घर गए, जंगल में गए, झूरी एवं जंगल दोनों जगह गए या फिर कोई नहीं? इसका सही आंसर होगा झूरी के घर। जब पहली बार गया के घर से दोनों बैल भाग गए थे तो वो कहाँ पहुँच गए थे? झूरी के घर में पहुँच गए थे। ओके, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।